रोकड़े ज्वेलर्स प्राइवेट लिमिटेड ने 9 अप्रैल को गुड़ी पाड़वा के शुभ अवसर पर हिंगना रोड पिज्जा हट के बगल में अपने छठवें शोरूम का उद्घाटन करने की घोषणा की है। इस मौके पर संचालक राजेश रोकड़े ने शनिवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया कि 9 से 11 अप्रैल तक तीन दिनों तक ग्राहकों के लिए विशेष ऑफर रहेगा। प्रेस कॉन्फ्रेंस में भैयाजी रोकड़े, वंदना रोकड़े, अनामिका रोकड़े, सारंग रोकड़े, संस्कृति रोकड़े और पारस रोकड़े मौजूद थे। राजेश रोकड़े ने कहा कि रोकड़े ज्वेलर्स जो एक पारंपरिक दुकान के रूप में शुरू हुई थी, अब एक कंपनी में बदल गई है। पिछले वित्तीय वर्ष में 650 करोड़ का कारोबार हुआ है। रोकड़े ज्वेलर्स क्वालिटी, क्वांटिटी और बिक्री के बाद सेवा के लिए प्रसिद्ध है। छठवां शोरूम पर्याप्त पार्किंग स्थान और अत्याधुनिक सुविधाओं के साथ 4000 वर्ग फुट में फैला हुआ है। खूबसूरत शोरूम में पारंपरिक भारतीय संस्कृति और आधुनिक कलात्मकता के अनुसार डिजाइन किए गए आभूषणों का एक विशाल संग्रह होगा, जिसमें हीरे, प्लैटिनम, राशि रत्नों के साथ भगवान की चांदी सोने की मूर्तियां, पूजा सामग्री शामिल है। प्रत्येक शोरूम में सोने की गुणवत्ता की जांचने के लिए कैरेटोमीटर रखा गया है। रोकड़े ज्वेलर्स नई पीढ़ी के लिए शिल्प कौशल्य, सुंदरता, विशिष्टता और बजट अनुकूल आभूषण प्रस्तुत करता है। आधुनिक, हल्के और पारंपरिक आभूषणों, कीमती आभूषणों, उत्तम शिल्प कौशल, शुद्धता, बेजोड़ डिजाइन और ग्राहकों की संतुष्टि के प्रति अटूट प्रतिबद्धता का व्यापक संग्रह रोकड़े ज्वेलर्स की पहचान है। इस शोरूम से हिंगना क्षेत्र के लोगों को आकर्षक डिजाइन वाले आभूषण खरीदने का अवसर मिलेगा। रोकड़े ज्वेलर्स में happy customer, loyalty gift points, digital gold जैसी विभिन्न योजनाओं के तहत ग्राहकों को समय-समय पर लाभ मिलता है। सोने सहायता योजना के माध्यम से बचत की जानकारी भी प्रदान की जाती है। सभी शोरूम तीन सौ पैंसठ दिन ग्राहकों को सेवा देने के लिए तैयार है।
रोकड़े ज्वेलर्स एक फैमिली ज्वेलर्स है। फैमिली ज्वेलर्स एक कॉर्पोरेट तरीके से अभी बढ़ रहा है। हमारा अपना ज्वेलर्स है, आप सभी ने अभी उसे ब्रांड बनाया है और हिंगना में ये हमारी छठी ब्रांच है जहां हम लोग सभी तरह के ज्वेलरी लेके आ रहे हैं। और हिंगना एक काफ़ी क्राउडी एरिया है, यहाँ पे काफ़ी लोग रहते हैं। यहाँ हम लोग ने पूरा अध्ययन किया है, यहाँ इंडस्ट्री भी है, यहाँ पे जो जनसंख्या है वो काफ़ी बड़ी है। इसके आजू-बाजू भी बहुत से गांव है, समृद्धि मार्ग बाजू में है। तो इसका अगर जियोलॉजिकली मैं अगर देखूँ तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है हमारा। आपको याद होगा कोराडी ब्रांच जब ओपनिंग हुई तभी इसकी घोषणा भी की थी। हम लोग जल्दी हिंगना में एक नई ब्रांच लेके आ रहे हैं, वो हमारा सपना साकार हो रहा है तीन महीने के अंदर। और आप देख सकते हैं करीब ये 4000 स्क्वायर फीट की ये ब्रांच है, 3950 स्क्वायर फीट की। तो अपने आप में यह ब्रांच अ, हमारे लिए बहुत अच्छा बिजनेस करेगी ऐसा हमें लगता है। देखिए, पहली शॉप तो हमारे दादाजी के पापा मतलब परदादाजी ने खोली थी, तब तो मुझे उनके मतलब 100 साल से ज़्यादा हो गया, इसलिए उसकी डेट्स और वो सब याद नहीं है। बट जनरेशन टू जनरेशन, जैसे हम, मेरा बेटा अभी इस जनरेशन में आया है तो फिफ्थ जनरेशन है ये जो अभी इस बिजनेस में जुड़ी है। तो इतना कह सकता हूं कि जब हम लोग ने इतवारी में हमारी जो ब्रांच थी, हमने कुछ 87 के आसपास थोड़ा सा हम लोग ने कारागिरी, अ, स्टाइल से वर्किंग छोड़ के हमने, अ, अपने आप को एज अ ज्वेलर्स करके अपने आप को वहाँ पे प्रोड्यूस किया, दिखाया। तब से हमारी वो जर्नी स्टार्ट हुई और 2000, अ, में हम लोग ने महल की शाखा स्टार्ट की थी और उसके बाद फिर लक्ष्मी नगर, एयरपोर्ट, कोराडी और अभी ये छठवीं ब्रांच हमारी हिंगना में है।
कैमरा पर्सन राजकुमार मोहड़ के साथ अभिषेक पानसी की रिपोर्ट।